नमस्कार, hindi dictation यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। ssc steno grade D dictation के लिए आप सभी तैयार हो जाइए। हालांकि dictation में वर्ड थोड़े ज़्यादा होंगे, यानी 831, ठीक, तो इस लिहाज से स्पीड भी थोड़ी सी ज़्यादा रखेंगे, उसके लिए तैयार हो जाइए। रेडी। अध्यक्ष महोदय, हम देख रहे हैं कि सरकार की कोशिशों के नतीजे भी अच्छे निकलने लगे हैं। दुख इस बात का है कि इस वर्ष सर्दी के मौसम में वर्षा नहीं हुई, फलस्वरूप इस साल पैदावार भी उतनी नहीं है। कुछ लोग कहते हैं कि इस साल भी जो पैदावार है वह पिछले साल की पैदावार के बराबर हो जाएगी। मैं देखता हूं कि इस साल गल्ले की कोई कमी नहीं है, इसलिए मैं समझता हूं कि गल्ले को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में जो रोक लगाई गई है उसको हटा लेना चाहिए। अभी हमारे राज्य में बड़ा अकाल पड़ा हुआ है, परंतु वहां पर गल्ला भेजने का कुछ प्रबंध किया गया है और लोगों को गल्ला मिल रहा है। पिछले दो साल में को, कोई आदमी भूखा नहीं मरा। हमारे देश की सरकार के लिए बड़े ही संतोष और बड़े गर्व की बात है। यदि अन्न की उपज हमें बढ़ानी है तो हमें पानी का प्रबंध करना होगा। उधर वर्षा की बहुत कमी है। खास तौर से मैं अपने इलाके की बात आपको बतलाना चाहता हूँ। 20 साल पहले जितनी वर्षा वहाँ होती थी उतनी ही वर्षा आज भी होती है। वहाँ नहर भी है, लेकिन नहर का पानी वहाँ नहीं जाता है।
नहर के पानी को आगे ही रोक लिया जाता है। कुछ लोगों ने नलकूप भी लगा लिए हैं, जिससे लाभ हुआ है और पानी का इंतज़ाम हो गया है, लेकिन सभी किसानों को पानी नहीं मिलता है। उनको बड़ी परेशानी होती है। पहली योजना से मैं इस बात की कोशिश कर रहा हूँ कि हमारे क्षेत्र के लिए पानी का इंतज़ाम किया जाए, वहाँ पर सिंचाई के लिए पानी दिया जाए। लेकिन हमेशा यही कहा जाता है कि एक बहुत बड़ा बाँध बन रहा है और जब वह बन जाएगा तब पानी मिल जाएगा। तीन योजनाओं में यही कहा जाता रहा है। मैं समझता हूँ कि पानी का इंतज़ाम होना बहुत ज़रूरी है। अब आपने नलकूप पर टैक्स लगा दिया है, यह बहुत ही खराब बात है। खेती सही माने में अभी शुरू ही हुई है। जो कमी है उसको हमें पूरा करना है। जो टैक्स लगा दिया गया है उससे इस काम में बाधा पैदा होगी। मैं चाहता हूँ कि हमारे मंत्री महोदय वित्त मंत्री जी से इसके बारे में बात करें, जिससे किसानों को किसी प्रकार की राहत मिले। उपाध्यक्ष महोदय, इस समय देश के सामने सबसे बड़ी समस्या खाने पीने की चीज़ों की है। इस संबंध में एक माननीय सदस्य का जो भाषण सदन में हुआ उससे मुझे कोई आश्चर्य नहीं हुआ। मैं इस बात को मानता हूँ और सारे देश के लोग भी मानते हैं। मैं समझता हूँ कि विरोधी पक्ष के लोग भी मानते हैं कि आज देश में गल्ले की कमी है, परंतु प्रश्न यह है कि इस गल्ले की कमी को हम किस तरह से पूरा कर सकते हैं।
अपने ही देश में उत्पादन बढ़ाकर के या दूसरे देशों से जिस तरह से हम गल्ला मंगवा रहे हैं, उसी तरह से मंगवा कर क्या कमी पूरी करें? आज लोगों में गल्ले की कमी की वजह से उत्तेजना फैल रही है, परेशानी बढ़ रही है और दिक्कतें बढ़ रही हैं। यह बिल्कुल स्पष्ट है। खास तौर से कुछ दिन पहले केरल के संबंध में इस सदन में बहस हुई। बंगाल में भी गल्ले की कमी की वजह से हालात खराब हो रहे हैं, लेकिन मैं समझता हूं कि देश के जितने सूबे हैं उन सब में करीब करीब वैसी ही हालत है। ऐसी हालत में हमारे देश के अंदर अपने प्रयत्नों से और अपनी मेहनत से गल्ले का अधिक से अधिक उत्पादन किया जाए, इसमें कोई दो राय नहीं है। मैं खास तौर से अपने सूबे के संबंध में कहना चाहता हूं कि वहां पर ऐसी काफी जमीन है जिसमें सिंचाई की कोई भी व्यवस्था नहीं है। अगर वहां पर छोटी सिंचाई योजना के जरिए सिंचाई की व्यवस्था की जाए तो सिर्फ उस जमीन में कम से कम पैंतीस हजार टन का एक फसल में पैदावार बढ़ सकती है। उपाध्यक्ष महोदय, जहां पर उत्पादन बढ़ाने और दूसरे देशों के ऊपर निर्भर नहीं रहने की बात है, हमें देखना होगा कि सिंचाई की व्यवस्था और खाद, इन दोनों में किसकी आवश्यकता पहले है। मैंने पहले भी कहा है कि खाद के ऊपर अगर ज्यादा जोर दिया गया और सिंचाई के कामों की उपेक्षा की गई तो नतीजा यह होगा कि जिन राज्यों में सिंचाई की अधिक से अधिक व्यवस्था है, वहीं पर इसका उपयोग हो सकता है। अनाज की कमी वाले इलाकों में जहां पर सिंचाई की व्यवस्था नहीं है, उत्पादन नहीं होगा। इस संबंध में मैं एक बात और कहना चाहता हूँ। देश में जो कुछ भी हम पैदा करते हैं, उसका वितरण ठीक प्रकार से होना चाहिए। उम्मीद है dictation आपने लिख लिया होगा। यह dictation 831 वर्ड्स की थी, जो कि I think 10 मिनट से कम के समय में कंप्लीट हुई है। इसके बारे में डिस्क्रिप्शन में बता दिया जाएगा एक्चुअल स्पीड कितनी है। थंबनेल में 80 वर्ड पर मिनट का ही शो करूंगा मैं, ठीक। और कोई सुझाव है आप लोगों का तो प्लीज़ आप लोग ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में। वीडियो अच्छी लगेगी तो आप थंब बटन दबा के बताइएगा कि हाँ वीडियो अच्छी लगी है, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा ताकि अगले वीडियोस के लिए और मेहनत की जा सके, ठीक। चैनल पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। That's all, thank you.